अमेरिका के नव निर्वाचित राश्टुपती डोनाल ट्रम्प ने कैनिडा से आने वाले सभी समानों पर 25 प्रतीशत टारिफ लगाने की धमकी दी थी अब इसके जवाब में कैनिडा का सबसे अधे काबादी वाला प्रांथ ओंटेवियो अमेरिकी शुराब पर प्रतिबंद लगाने की तयारी कर रहा है इसके अलावा अमेरिकी राजियो मिशिगन, न्यू यॉर्क और मिने सोटा को बिशली का निर्यात रोकने पर भी विचार कर रहा है वहीं आपको बता दे कि ओंटेवियो के प्रीमियर डग फ्रॉट ने इसकी पुष्टी की है इसके अलावा उंटेवियो अमेरिका को होने वाले महतोपूर खनीजों के निर्यात पर बैन लगाने पर विचार कर रहा है इसमें सरकारी टेंडर से अमेरिकी कंपनियों को बाहर रखने की भी तर्यारी है इसके साथ ही फॉट ने बिजली ना बेशने के फैसले को आखरे विकल बताया है फॉट ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि ट्रॉंप ऐसा चाहते हैं उन्होंने कहा कि हम अमेरिका को संदेश देना चाहते हैं कि अगर आप हमारे लोगों के रोजकार को निशाना बनाएंगे तो हम हर संभब उपाई करेंगे हाला कि मुझे उमीद है कि ऐसा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी